जय हिंद प्यारे दोस्तों। दिल्ली में पक्की सरकारी नौकरी का अवसर आ गया दोस्तों। दिल्ली सरकार के अंतर्गत आपकी पोस्टिंग होगी, पक्की सरकारी नौकरी है, कॉन्ट्रैक्चुअल का पंगा बिल्कुल भी नहीं है। बारहवीं पास और ग्रेजुएट लेवल सभी कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए वीडियो जल्दबाजी में बनानी पड़ रही है। इसकी जो last date है उसकी एक्सटेंशन का जो नोटिस है वो आ चुका है। अब जो last date है पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस की last date है। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना और अच्छे से समझना कैसे कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से प्रोसेस अपनाने हैं। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर अप्लाई करने का प्रोसेस समझ में नहीं आया है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। बेसिकली पोस्ट निकली controller of finance, assistant registrar, section officer, junior system administrator, junior assistant और सीनियर असिस्टेंट की। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जूनियर असिस्टेंट और सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं जूनियर असिस्टेंट की। ट्वेल्थ पास मांगा गया सिंपल, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं मांगे, ना कोई सर्टिफिकेट कोर्स ना कोई डिप्लोमा। इसमें आपकी 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए दोस्तों, ट्वेल्थ पास के साथ साथ। एज की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी होनी चाहिए सत्ताईस साल। सैलरी मिलेगी लेवल टू के अकॉर्डिंग, यानी कि बीस से और पच्चीस हज़ार आपकी सैलरी लगते ही बनेगी। अगली पोस्ट है सीनियर असिस्टेंट की, यानी कि यूडीसी इसको बोलते हैं। ग्रेजुएशन इसमें मांगी आपने किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन की हुई है तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे दोस्तों। सैलरी मिलेगी लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, यानी कि तीस से और पैंतीस हज़ार के बीच आपकी सैलरी बनेगी। एज की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो है पैंतीस साल। दोस्तों काफ़ी बच्चों के कमेंट सेक्शन में मैसेज आते हैं कि सर डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में ये चीज़ें मेंशन है तो हमारे पास वो नहीं है, हम अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है ट्वेल्थ पास मांगा है जूनियर असिस्टेंट के लिए और सीनियर असिस्टेंट के लिए मांगा गया है ग्रेजुएशन। और डिजायरेबल में जो जो चीज़ है वो आपके पास है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है। अगली बात करते हैं टोटल पोस्ट की, तो जूनियर असिस्टेंट की टोटल पोस्ट है सात और सीनियर असिस्टेंट की है पाँच। पोस्टिंग होगी आपकी doctor B R Ambedkar university Delhi में। ऑल इंडिया कैंडिडेट, यानी कि आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप सब लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल सब लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों जब आप अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए पैसे कितने देने हैं, इसकी बात कर लेते हैं। अगर आप अप्लाई करते हैं सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट को तो आपको पाँच सौ रुपये देने होंगे और जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट को अप्लाई करते हैं तो तीन सौ रुपये देने होंगे। अप्लाई करने की जो last date है, ऑनलाइन की बात करते हैं पहले, ये दोनों प्रोसेस अपनाने पड़ेंगे, ऑनलाइन और ऑफलाइन। अच्छे से समझना दोस्तों। पहले आपको क्या करना है, ऑनलाइन लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्टली आप उस पर क्लिक करना, उसको अप्लाई कर देना। onLine apply करने की जो पहले last date थी वो थी एक मई, अब है पंद्रह मई। आपको उसका प्रिंट आउट लेना, जैसे आप अप्लाई करते हैं प्रिंट आउट ले लेना। प्रिंट आउट लेने के बाद उसके साथ अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, जैसे कि education qualification, ID proof, address proof, date of birth proof, सारे डॉक्यूमेंट्स लगा के सेल्फ अटेस्ट करके आपको सेंड करने हैं एक एड्रेस पे। वो एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा और एडवर्टाइजमेंट में भी मेंशन है, आप उसको रीड आउट जब करोगे आप समझ जाओगे।
उस पर आपको सेंड करने हैं 20 मई 2021 से पहले पहले। पहले लास्ट डेट थी 7 मई, लेकिन अब है 20 मई। जो ये लास्ट डेट एक्सटेंशन का ऑर्डर निकला है ना दोस्तों, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन करूंगा, उसका लिंक आप वहां से क्लिक करके उसको पढ़ सकते हैं। देखिए 15 तारीख से पहले पहले OnLine apply करना है और 20 तारीख से पहले पहले offline apply करना है। पक्की सरकारी नौकरी है। इससे अलावा दोस्तों काफ़ी बच्चों के कमेंट सेक्शन में मैसेज आते हैं कि सर जो आप लिंक प्रोवाइड करते हैं वो ओपन नहीं होते। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, वहां से आप कॉपी करके गूगल पे पेस्ट करके भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और कई बार ऐसा होता है जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाता है और अपना फाइल मैनेजर चेक करा करो, उसमें डाउनलोड मिलता है वो। तो ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। इसके अलावा दोस्तों आपको कोई और क्वेश्चन है, सुझाव हो तो आप वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।